हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर ट्वेंटी की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है JUMBLED WORDS. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। अब बच्चों क्वेश्चन है unscramble the given words to make a piece of clothing. बच्चों यहाँ पर क्लॉथिंग पीस बनाने के लिए दिए गए JUMBLED WORDS को सही करना है and then match each of them, और तब उन्हें मैच करना है विद their picture, उनकी पिक्चर से। तो फर्स्ट बच्चे क्या वर्ड है, ये है S H I R T shirt. तो बच्चों शर्ट के साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है बच्चों यहाँ पर लेटर्स हैं N P A T S, तो बच्चों इसका सही वर्ड है P A N T S pants, तो बच्चों पैंट के साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है एस ओ एच ई एस, तो यहाँ पर बच्चों इसका करेक्ट वर्ड है S H O E S shoes. तो बच्चों यहाँ पर पिक्चर में शूज़ हैं, तो शूज़ मीन्स होते हैं जूते, इनके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है ओ सी एस के एस, तो बच्चों करेक्ट वर्ड है S O C K S socks, socks कहते हैं मोजे, तो बच्चों सॉक्स के साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है C S A R F, तो बच्चों करेक्ट वर्ड है S C A R F scarf, तो बच्चों स्कार्फ के साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है के I S R T, तो बच्चों करेक्ट वर्ड है skirt, S K I R T skirt के साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है P A C C A P cap means cap, तो बच्चों यहाँ पर एक कैप है, इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है H S R O T S, तो बच्चों करेक्ट वर्ड है S H O R T S shorts, तो बच्चों शॉर्ट्स के साथ मैच करेंगे। अब बच्चों question number three, the spelling of these words have got jumbled up. बच्चों यहाँ पर दिए गए वर्ड्स की जो स्पेलिंग है वो जम्बल्ड हो गई हैं। Put them in the correct order, उन्हें जो है सही ऑर्डर में लिखना है। And then make a sentence with them, और उन स्पेलिंग्स का यूज़ करके फिर सेंटेंस बनाना है। तो बच्चों जैसे कि एग्जाम्पल है यहाँ पर बच्चों ये जम्बल वर्ड है E P C N I L, तो बच्चों इसका करेक्ट वर्ड है P E N C I L pencil. I write with a pencil, मैं एक पेंसिल से लिखता हूँ। बच्चों नेक्स्ट हम ऐसे ही करेंगे H C I A R, तो बच्चों करेक्ट वर्ड है chair, C H A I R chair means कुर्सी। I sit on chair, मैं कुर्सी पर बैठता हूँ। नेक्स्ट है बच्चों D A R O B C P U, तो बच्चों इसका करेक्ट वर्ड है कपबोर्ड, तो बच्चों कबर्ड्स जो है इसका यूज करेंगे हम। Clothes are in the cupboard, कपड़े जो हैं अलमारी में हैं। नेक्स्ट है E S O U H, correct word है house, H O U S E. Rahul lives in the house, Rahul घर में रहता है। नेक्स्ट है एल ओ सी के सी, तो बच्चों करेक्ट वर्ड है clock, C L O C K clock. The clock is on the wall, clock जो है घड़ी दीवार पर है। नेक्स्ट है Read the given clues, दिए गए क्लूज को पढ़िए and use the given alphabets to write the names, और दिए गए अल्फाबेट्स का यूज करके नाम लिखिए। A red fruit that keeps the doctor away, एक लाल रंग का फल जो कि डॉक्टर को दूर रखता है। तो बच्चों लेटर्स हैं, इनसे बनाना है P A L P E, तो बच्चों क्या बनेगा? A P P L E, apple में सेब। Man, women and children together are called, आदमी, औरत और बच्चों को एक साथ क्या कहा जाता है? P O P E E L, तो बच्चों क्या कहते हैं? People, P E O P L E people. Next है not clean, जो साफ नहीं होता उसे क्या कहते हैं? तो बच्चों यहाँ पर लेटर्स हैं I D Y R T, dirty, D I R T Y, dirty means गंदा। It grows on our head, ये जो है हमारे सिर पर होते हैं। तो बच्चों यहाँ पर लेटर्स हैं ए एच आर आई, तो क्या होते हैं? Hair, H A I R, hair means होते हैं बाल। अब है बच्चों life skill, give respect and take respect, दूसरों को सम्मान दो और स्वयं भी सम्मान पाओ। Respect is treating someone, respect जो है किसी के साथ ट्रीट करना, व्यवहार करना। How you and they wanted to be treated, कि कैसे आप सम्मान पाना चाहते हैं और कैसे दूसरे को देना चाहते हैं। Caring about the thoughts, feelings, beliefs and rights of someone else, और किसी के भी जो थॉट्स हैं, विचार हैं, फीलिंग्स भावनाएं हैं, विश्वास हैं, जो अधिकार हैं, उनके बारे में उनकी केयर करना, उनकी केयर करके उनसे बातचीत करना। Using magical, mannerful and kind words, और जो मैजिकल, मैनरफुल, सम्मानजनक और जो काइंड वर्ड्स हैं उनका यूज़ करना। लाइक जैसे कि please, thank you, sorry and excuse me. Being polite, और दूसरों के प्रति विनम्र होना। टेकिंग केयर ऑफ अदर्स, दूसरों की देखभाल करना। एनिमल्स एंड थिंग्स, एनिमल्स की और थिंग्स चीज़ों की। If you want to take respect, यदि आप सम्मान पाना चाहते हैं, you first learn to give respect, तो आपको सबसे पहले सम्मान देना सीखना होगा। रेस्पेक्ट, रेस्पेक्ट का मीनिंग होता है बच्चों सम्मान। At home, at school, in the society. At home क्या करना है? लिसनिंग टू आवर पेरेंट्स, अपने पेरेंट्स की बातें सुनना, उनका कहना मानना। Helping our parents and elders, जो आपके बड़े हैं, आपके पेरेंट्स हैं, उनकी मदद करना। केयरिंग फॉर आवर सिबलिंग्स, जो आपके बहन भाई हैं उनकी केयर करना। स्कूल में लिसनिंग टू आवर टीचर्स, अपने अध्यापक की बात सुनना। फॉलोइंग द रूल्स, और नियमों का पालन करना। इन द सोसाइटी, और समाज में फॉलोइंग लॉज, जो लॉज हैं, नियम हैं, कानून हैं, उनको फॉलो करना। बीइंग पोलाइट, और विनम्र होना। Let's make a bookmark with the following sentence. अब बच्चों यहाँ पर दिए गए सेंटेंस से बुकमार्क बनाना है। I respect everyone, मैं सभी की रिस्पेक्ट करता हूँ।
संस्कार शाला, don't work for money, work for success. पैसे के लिए कार्य मत करिए, सफल होने के लिए कार्य करें। फूड एंड ड्रिंक में आज आप लेंगे eat brown coloured fruits and foods. आज आप बच्चों ब्राउन कलर के फल और भोजन लेंगे, लाइक जैसे कि चीकू, kiwi, brown rice, sweet rice with jaggery etcetera. Activity में make a thank you card for your teacher. बच्चों आप अपने टीचर्स के लिए थैंक यू कार्ड बनाएंगे, इट मीन्स उन्हें धन्यवाद देने के लिए एक कार्ड बनाएंगे। गेम में प्ले लूडो विद फैमिली, अपने परिवार के साथ लूडो गेम खेलेंगे। Daily routine, include the following habits in your daily routine. अपने डेली रूटीन में दी गई हैबिट्स को शामिल करें। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करते हुए अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को नियमित रूप से धोएं। Complete your homework on time, और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.